Hello everyone, it's Sapiens और आज के इस वीडियो में हम इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि इस बार CSIR ने बोला है कि ये एक MERGE CYCLE है जिसमें दिसंबर 2022 और जून 2023 को MERGE किया गया है। तो हम इसमें इस वीडियो में ये कवर करने की कोशिश करेंगे कि MERGE CYCLE का मतलब क्या है और सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस MERGE CYCLE में नंबर ऑफ़ सीट्स बढ़ेगी घटेगी या उसके बारे में क्या इंफॉर्मेशन हमारे पास है। हालांकि CSIR ने अपने एडवर्टाइजमेंट में या नोटिफिकेशन में इस चीज़ को बिल्कुल भी क्लियर नहीं किया है कि नंबर ऑफ़ सीट्स बढ़ेगी घटेगी या उसका क्या इंफॉर्मेशन है। चलिए एक बार हम इस चीज़ को समझ लेते हैं कि CSIR का एग्ज़ाम साल में दो बार होता है, जिसे हम दो साइकिल्स कहते हैं, जो कि एक जून में होता है, दूसरा दिसंबर में होता है। लेकिन पिछले कुछ टाइम से कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से ये एग्ज़ाम साल में एक बार ही हो पा रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम बात करें 2020 की, तो 2020 में एक ही एग्ज़ाम हुआ था नवंबर में, जो कि जून 2020 था। फिर 2021 की बात करें तो 2021 में भी एक ही एग्ज़ाम हुआ था जो कि फरवरी 2022 में कंडक्ट किया गया था और वो एग्ज़ाम था जून 2021 का। फिर हम आगे बात करते हैं 2022 की, तो 2022 में भी एक ही एग्ज़ाम हुआ जो कि जून 2022 था और वो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया सितंबर में। तो हम 2020 और 2021 में देख रहे हैं कि दोनों साल में दिसंबर साइकिल को स्किप किया गया है और जब जून वाला एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया तो CSIR ने यहाँ कहीं भी मेंशन नहीं किया कि हम जो अगला एग्ज़ाम करवाने जा रहे हैं वो एक MERGE CYCLE है, कहीं मेंशन नहीं किया उन्होंने। और एक चीज़ दूसरा डेटा हम अगर देखें तो हर एक साइकिल में नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी होती है jrf और LS के लिए। तो एक रफ सा एस्टिमेट लगाएं तो हर एक साइकिल में हर एक एग्ज़ाम, चाहे भले वो जून का हो भले वो दिसंबर का हो, उसमें नंबर ऑफ jrf लगभग 4000 होती है। मैं सारे सब्जेक्ट की मिला के बात कर रहा हूँ, सिर्फ life science, life science की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। और LS भी लगभग 4000 होती है। तो कहने का मतलब है कि एक साल में अगर दो एग्ज़ाम हो तो टोटल नंबर ऑफ jrf लगभग 8000 होनी चाहिए। ठीक है, ये एक डेटा है। अब दूसरी बात कि पिछले दो एग्ज़ाम जब जून 2020 का कंडक्ट करवाया गया नवंबर में और जून 2021 कंडक्ट करवाया गया फरवरी 2022 में, तो कहीं भी इस चीज़ को मेंशन नहीं किया उन्होंने कि एक MERGE CYCLE है। लेकिन इस बार नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं, जब आप फॉर्म आपने फिल किया तब भी आपने देखा होगा कि वहाँ पे लिखा है कि ये एक MERGE CYCLE है दिसंबर 2022 और जून 2023 का। तो इस चीज़ से ये चीज़ क्लियर होती है कि अगर उन्होंने इस चीज़ को नाम दिया है कि MERGE CYCLE है तो नंबर ऑफ jrf भी MERGE की जानी चाहिए दोनों साइकिल की, और नंबर ऑफ एल एस भी लेक्चरशिप भी MERGE की जानी चाहिए। हम इस चीज़ से यही अंदाज़ा लगा सकते हैं। हालांकि CSIR ने इस चीज़ को कहीं भी मेंशन नहीं किया है कि नंबर ऑफ सीट्स क्या होगी, फाइनल डिसीजन उनका ही होगा, क्योंकि उन्होंने नोटिफिकेशन में इस चीज़ को बिल्कुल भी मेंशन नहीं किया है। अगर हम रेफरेंस के तौर पर ugc का देखें, जब ugc ने MERGE CYCLE करवाया था एक, तो और जब उसका रिज़ल्ट आया तब इस चीज़ का पता चला है कि जब उन्होंने MERGE CYCLE कंडक्ट करवाया तो नंबर ऑफ़ सीट्स वहाँ इंक्रीज़ हुई, ये चीज़ देखी गई है। तो हम इस बार CSIR से भी यही होप करते हैं कि नंबर ऑफ़ सीट्स बढ़ेगी। जब उन्होंने इस चीज़ को नाम दिया है कि ये एक MERGE CYCLE है, चूँकि पिछले दोनों एग्ज़ाम में उन्होंने ये चीज़ नहीं बोली थी, जून 2020 और जून 2021 वाले में। इस बार उन्होंने अगर नाम दिया है MERGE CYCLE तो सोच समझ के दिया है, और इस बार हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि सीट्स जो है बढ़ेगी, दोनों साइकिल की सीट्स को सम किया जाएगा, जो कि लगभग 8000 सीट्स jrf और 8000 एलएस होनी चाहिए। सो वी होप कि ऐसा ही हो और रिजल्ट आने पे ये चीज़ और क्लियर हो जाएगी। तो आपका ये डाउट था कि नंबर ऑफ़ सीट्स क्या रहेगी, बढ़ी घटी, तो इस चीज़ पे ये कंप्लीट वीडियो मैंने बनाया है। So thank you so much watching this video, और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.